Hey learners, welcome to stock dictionary. तो आज की वीडियो में मैं आपको एक बेस्ट Ichimoku trading strategy बताऊंगा। हम यहाँ इस इंडिकेटर के कैलकुलेशन के बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि ये कैलकुलेशन हमें इनकम जनरेट करके नहीं देने वाला। Ichimoku Cloud एक fully trading setup है, इसके साथ हमें कोई एडिशनल इंडिकेटर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि Ichimoku Cloud हमें मार्केट के ट्रेंड और momentum को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है और साथ ही साथ ये हमें specific buy और सेल के सिग्नल्स भी देता है। Like other normal momentum indicator जैसे एमएसीडी हमें रेंजिंग मार्केट में फॉल्स सिग्नल्स देते हैं, वहीं Ichimoku Cloud indicator इन रेंजिंग मार्केट को क्लाउड की हेल्प से फिल्टर कर देता है, जिससे फॉल्स सिग्नल मिलने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो जब आप किसी चार्ट पर Ichimoku Cloud अप्लाई करते हो तो ये कुछ इस प्रकार दिखाई देता है। आप लोगों को दिखने में ये बहुत कॉम्प्लेक्स लग रहा होगा, पर ये दिखने में जितना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, यूज़ करने में उतना ही ज़्यादा सिंपल है। तो सबसे पहले हम इस इंडिकेटर के कंपोनेंट्स को लाइन बाय लाइन जानते हैं। तो सबसे पहला जो लाइन है वो है conversion लाइन और दूसरा है बेस लाइन। ये दोनों लाइनें crossover के थ्रू बाय और सेल के सिग्नल जनरेट करते हैं। ये दोनों लाइनें moving average crossover की तरह काम करती हैं। तो जब भी signal line base line को नीचे से ऊपर की तरफ क्रॉस करता है तो ये एक बाय का सिग्नल होता है, और जब भी signal line base line को ऊपर से नीचे की तरफ क्रॉस करती है तो ये एक सेल का सिग्नल होता है। नेक्स्ट हमारे पास ये दो लाइनें हैं, Leading Spain A और Leading Spain B। ये दोनों लाइनें मिलकर क्लाउड की फॉर्मेशन करते हैं। ये क्लाउड हमें साइडवेज मार्केट को फिल्टर करने के साथ साथ हमें ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर स्टॉक बुलिश ट्रेंड में है तो क्लाउड भी अप ट्रेंड डायरेक्शन में मूव करेगा, और अगर स्टॉक बेरिश ट्रेंड में है तो क्लाउड भी डाउन ट्रेंड डायरेक्शन में मूव करेगा। क्लाउड का कलर भी हमें ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। अगर क्लाउड ग्रीन कलर की है और प्राइस या कैंडल क्लाउड के ऊपर है, इसका मतलब मार्केट में अभी अप ट्रेंड है। और अगर क्लाउड रेड कलर की है और प्राइस या कैंडल क्लाउड के नीचे है, इसका मतलब मार्केट में अभी डाउन ट्रेंड है। तो इस क्लाउड के अपने कुछ रूल्स हैं जो आपको भी फॉलो करने हैं। अगर कैंडल क्लाउड के ऊपर है तो आपको सिर्फ crossover के बुलिश सिग्नल्स पर ट्रेड लेना है, और अगर प्राइस क्लाउड के नीचे है तो आपको सिर्फ crossover के बेरिश सिग्नल्स पर ट्रेड लेना है। और अगर कैंडल या प्राइस क्लाउड के अंदर है तो आपको कोई भी ट्रेड नहीं लेना। इसका मतलब मार्केट अभी रेंज बाउंड हो चुका है। तो इसमें जो नेक्स्ट लाइन है वो है लैगिंग स्पैन। ये इस इंडिकेटर में ऑप्शनल है, बहुत से ट्रेडर्स इसका यूज़ करते हैं और बहुत से नहीं करते हैं। लैगिंग स्पैन आज के प्राइस से 26 दिन पीछे चलता है। ये इस इंडिकेटर में ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन के लिए सेकंड कंफर्मेशन का काम करता है। तो अगर 26 दिन पीछे लैगिंग स्पैन प्राइस या कैंडल के ऊपर है, इसका मतलब स्टॉक अभी अप ट्रेंड में है। और 26 दिन पीछे अगर लैगिंग स्पैन प्राइस या कैंडल के नीचे है, इसका मतलब मार्केट अभी डाउन ट्रेंड में है। तो अब जानते हैं इन सब कंपोनेंट्स को एक साथ यूज़ करके हम ट्रेड कैसे कर सकते हैं। तो अगर प्राइस या कैंडल क्लाउड के ऊपर है और उसी समय conversion line base line को नीचे से ऊपर की तरफ क्रॉस करता है तो आप यहाँ बाई कर सकते हो और सेकंड कंफर्मेशन के लिए आप लैगिंग स्पैन का यूज़ कर सकते हो। अगर लैगिंग स्पैन 26 दिन पीछे कैंडल के ऊपर है तो ये आपके लिए एक सेकंड कंफर्मेशन का काम करेगी।
और अगर प्राइस या कैंडल क्लाउड के नीचे है और उसी समय conversion line base line को ऊपर से नीचे की तरफ क्रॉस करती है तो आप यहाँ सेल कर सकते हो। और एडिशनल कंफर्मेशन के लिए आपको देखना है क्या लैगिंग स्पैन 26 दिन पीछे कैंडल के नीचे है या नहीं। अगर है तो ये आपके लिए सेकंड कंफर्मेशन होगा। और याद रखिएगा, प्राइस या कैंडल क्लाउड के अंदर है तो आपको कोई भी ट्रेड नहीं लेना। तो होपफुली गाइस आपको इस वीडियो से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए best of luck for your stock journey.